मिध्वार को जन्में वैक्तिओं का स्वभाव मिथुन राशी तथा बुद्ग्र के प्रभाव के अनुसार होता है मिथुन राशी एक द्वी सोभाव राशी होती है अताह बुद्धवार को जन में वैक्तियों का दोहरा चरित्र होता है प्रतेक वैक्ति इनको समझ नहीं सकता है क्योंकि आपका दिमाग बहु मुखी प्रतिभा को लिये होता है आपकी बुद्धी बहुती तिक्षण होती है आप किसी की भी आलोचना करने में माहिर होते हैं तथा अपनी वाक्पटूता के द्वारा दुसरे वैक्ति की बोलती बंद कर देंगे आप अपने कारे से संतोष्ट नहीं रहते हैं इसलिए कभी-कभी आप स्वैम के द्वारा किये गए कारियों की आलोचना करने लगते हैं आप किसी भी छेत्र में प्रसिधी पा सकते हैं परन्तु आप अपने दोहरे चरित्र के कारण किसी भी छेत्र में बहुत दिनों तक तीक नहीं पाते हैं आपको कोई भी परिस्थिती बहुत दिनों तक परिशान नहीं कर सकती है। आप हर प्रकार के कारी करना चाहते हैं परन्तु किसी भी कारी में दिल लगा कर काम नहीं करते हैं। यहाँ आपका नाकारत्मक पक्ष है। इसे सुधारने का प्रयास करें। आप अपने मित्रों को बहुत प्रेम तथा आदर करेंगे तथा अपनी छमता से जाथा उनकी मदद करने का प्रयास करेंगे कभी कभी आप बगार सोचे समझे किसी कारी को आरंब कर देते हैं जिसका प्रणाम आपको बहतर नहीं मिलेगा आपकी धन कमानी की बहुत तेज इक्षा होगी वह आप धन अरजित करते समय उचित या अनुचित के विचार भी छोड़ सकते हैं आप शेर मार्केट या अन्य कोई करीका जिससे अचानक धन प्राप्त हो चाए ऐसा कारे करने में ज्यादा विश्वास करेंगे आपका भाग्य पक्ष मजबूत होने के कारण आप सब प्रकार की विपत्तियों से जल्दी निकलाते हैं आपका संपर्क उचे तपके के लोगों से रहेगा जिसके कारण आप अच्छा धन कमाने में काम्याब होंगे आपके जीवन में 15, 24, 33 वर्ष विशेश परिवर्तन कारी हो सकते हैं इस्त्रियों का स्वभाव बुद्वार को जन्मी स्त्रियां सुन्दर, गुणवती, तेज, तर्रार व तिखे नैन नक्स वाली होती हैं कद छोटा व बुद्धी तेक्षण होगी आपको इभी कारी जल्दी ही सीख लिया करती हैं इन्हें पती, शालीन व समजदार मिलता है इनका वेवाहिक जीवन सुखमय कहा जा सकता है संतान की ओर से इनका मन प्रसन रहेगा जिनिस्त्रियों का जन्म दोपहर 12 बजे से 3 बजे के मद्दी होता है उनके गाल, पैर वा पेट पर काले तिल होनी की संभावना है स्वास्थ्या, आपको ये रोग हो सकते हैं जैसे त्वचा समंधी रोग, आख के रोग, हातों में पक्छा घात तथा असनायू समंधी रोग, बोलने में दोश, निंद में कमी, जुकाम आदी शुब दीन, रविवार, बुदवार, वस्वमवार का दीन आपके लिए बहद अच्छा रहेगा शुब महीना, जन्वरी, मार्च, जुलाई, अगस्त और 21 मैं से 27 जुन तक समय आपके लिए बहद अनुकुल रहेगा शुब महीना, सितंबर, दिसंबर और 1 मैं से 20 मैं तक का समय आपके लिए अनुकुल नहीं है शुब रतना, आपके लिए पन्ना या चाइनेज मरगज सुलेमानी रतना, चांदिया सोनी के अंगुठी में कनिष्ठा अंगुली में बुद्वार के दिन शुद्ध करके धारण करें व्रत और मंत्रा, आपकी प्रधान देवी लक्ष्मी जी हैं, अताहा आप उनके राधना करें, बुद्वार को प्वास आपके लिए उचित रहेगा आप निम्न मंत्रा ओम स्रीम स्रीम कमले कमलाए प्रसिद्ध प्रसिद्ध स्री ओम महालक्ष में नम्हा का प्रति दिन एक माला जाप करें ये तो फ्रेंड्स बहु मुखी प्रतिभावाले होते हैं बुद्वार को जन्मे लोगा प्रति हैं orchestra कि वाथ हैं स्रीम को जम स्रीमी स्रीम में गले स्रीम